भक्ति के नाम पर भक्तों से लूट, Bageshwar Dham, वैष्णो देवी तो कभी केदारनाथ यात्रा, lucky draw, helicopter booking तो कभी टूर पैकेज, ऑनलाइन बिछाया ठगी का काला जाल। इस युग को कलयुग ऐसे ही नहीं कहा जाता है। यहाँ सब कुछ हो सकता है। यहाँ लोग इंसान तो इंसान, भगवान को भी नहीं छोड़ते हैं। हर दिन लाखों अपराध की खबरें आती हैं और इनमें से कुछ ऐसे भी अपराध होते हैं जिनका नाम भगवान से जुड़ा होता है। कभी भक्ति की आड़ में हैवानियत की खबर आती है तो कभी भगवान के नाम पर ठगी की। आज के युग में भगवान और भगवान की भक्ति के नाम पर ठगी करने वालों की कमी नहीं है, जो लोगों की भावनाओं के साथ खेलकर कब लोगों लाखों लूट ले जाए कुछ पता नहीं चलता। ऐसे जालसाज अपना दरबार लगाने से लेकर सोशल मीडिया पर फैले हुए हैं, जो कुछ सच्चे धर्म गुरुओं का भी नाम खराब करते हैं और कुछ गैंग ऐसे सोशल मीडिया में सक्रिय हो गए हैं जो नामी धर्म गुरुओं के नाम पर अपना काला धंधा चला रहे हैं। कभी दर्शन तो कभी किसी धाम के नाम पर lucky draw से पैसे ऐंठ रहे हैं। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज स्पेशल स्टोरी में बात करेंगे Bageshwar Dham, वैष्णो देवी और केदारनाथ यात्रा के नाम पर हो रही लूट के बारे में। Bageshwar Dham के नाम पर lucky draw तो कभी Kedarnath Helicopter Booking के नाम पर, तो कभी वैष्णो देवी जाने के टूर पैकेज के नाम पर ठगी। ठगों का ऐसा जाल बिछा है कि इसमें कोई ना कोई फंस ही जाता है। जहां ठग अब रियल वर्ल्ड से वर्चुअल वर्ल्ड में भी पांव पसारने लगे हैं, जहां ठगी के लिए सोशल मीडिया पर फेक अकाउंट बनाकर लोगों को निशाना बनाया जा रहा है। व्हाट्सएप पर मैसेज भेजकर लोगों को अलग-अलग तरीके से ठगा जा रहा है। कभी किसी महंगे गिफ्ट का lucky draw तो कभी गिफ्ट वाउचर। अभी राजस्थान में बागेश्वर के नाम पर lucky draw का ऐसा ही मामला सामने आया था। Bageshwar Dham के नाम से lucky draw के जरिए लोगों से ठगी की जा रही है। वहीं कुछ महीने पहले की बात करें तो जब उत्तराखंड में चार धाम यात्रा के दौरान ठगों ने जाल बिछाकर लोगों को लाखों का चूना लगा दिया। वहीं उससे कुछ दिन समय पहले ही बात है जब दिल्ली में वैष्णो देवी यात्रा के नाम पर 50 से अधिक महिलाओं को ठगी का शिकार बनाया गया। ऐसे कई और मामले सामने आए हैं जहां आस्था और भक्ति के नाम पर लोगों को ठगा जा रहा है। Bageshwar Dham में फैला जाल, lucky draw के नाम पर ठगी। राजस्थान की राजधानी जयपुर के साथ साथ कई दूसरे शहरों में Bageshwar Dham के नाम पर lucky draw ठगी का मामला सामने आया, जहां लोगों को भी लूटा गया। साथ ही साथ बागेश्वर बाबा की छवि भी खराब करने का काम किया, जहां साइबर ठगों ने Bageshwar Dham के नाम का इस्तेमाल कर सोशल मीडिया पर कई फर्जी अकाउंट बनाए हैं। व्हाट्सएप पर Bageshwar Dham के वीडियो लिंक भेजे जाते हैं। ठग इतने शातिर हैं कि पहले वो लिंक भेजते हैं और जब मैसेज पर क्लिक होता है तो उसके बाद इनका पूरा खेल शुरू हो जाता है। मैसेज क्लिक होने की जानकारी मिलने के बाद ठगों की ओर से lucky draw का कूपन भेजा जाता है। फिर लोगों को lucky draw में हिस्सा लेने वालों को बाइक और कार जीतने का लालच दिया जाता था। पहले एक कूपन भेजा जाता है और कुछ दिनों बाद lucky draw जीतने की जानकारी दे देते हैं। फिर गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन फीस के लिए कहा जाता है। यदि कोई इनके झांसे में आ जाता तो रजिस्ट्रेशन के बाद इंश्योरेंस के लिए पैसे मांगे जाते हैं। हैरानी की बात तो यह है कि कई लोग इस झांसे में भी आ गए हैं। वहीं इस मामले में पुलिस का कहना है कि जल्द मामले का खुलासा की जाएगा। साथ ही पब्लिक से ऑनलाइन lucky draw के झांसे में नहीं आने की अपील की गई है। लुटेरों ने नहीं छोड़ा केदारनाथ धाम, हेलीकॉप्टर बुकिंग के नाम पर लूट। कुछ महीने पहले की बात है जब चार धाम यात्रा शुरू होने से पहले ही ठगों ने अपना जाल बिछाना भी शुरू कर दिया था। इनके झांसे में आए लोगों को सच्चाई का पता उत्तराखंड पहुंचने के बाद चला। ऐसे में उनके चार धाम यात्रा का पूरा शेड्यूल ही बिगड़ गया। चार धाम यात्रा शुरू होते ही हेलीकॉप्टर बुकिंग, वीवीआईपी दर्शन और स्पेशल पूजा के नाम पर कई फेक वेबसाइट बन जाती हैं। हेलीकॉप्टर बुकिंग को लेकर काफी अधिक डिमांड रहती है और ये अधिकांश समय फुल ही रहता है। इसी का फायदा उठाकर ठग काफी एक्टिव हो जाते हैं। इनकी ओर से कंफर्म बुकिंग की गारंटी दी जाती है। मोबाइल पर फेक टिकट भेजा जाता था और जब ये लोग टिकट के साथ हेलीपैड के पास पहुंचते हैं तब पूरी सच्चाई का सामना होता था। ऐसे कई मामले आने के बाद केदारनाथ यात्रा को लेकर कई वेबसाइट को बंद कराया गया। वहीं बीते दिन ही मध्य प्रदेश के यात्री से पचास हजार रुपए की ठगी का मामला सामने आया है। पीड़ित ने सीएम हेल्पलाइन पोर्टल पर शिकायत की है, जिसका संज्ञान लेते हुए सिडकुल थाने में आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और मामले की जांच चल रही है। वैष्णो देवी के नाम पर फंसाया, टूर पैकेज के नाम पर ठगे हजारों। देश की राजधानी दिल्ली में एक ऐसा मामला सामने आया था जहां वैष्णो देवी जाने के लिए टूर पैकेज के नाम पर 50 से अधिक महिलाओं को ठगी का शिकार बनाया गया। जिस आरोपी को दिल्ली पुलिस ने पकड़ा था वो फेसबुक ग्रुप पर अलग-अलग और आकर्षक टूर पैकेज शेयर करता था। पंद्रह सौ रुपए से कम का टूर पैकेज ऑफर किया जाता था, जिसमें दिल्ली से बस से आना जाना, उसके बाद घोड़े से माता के दरबार तक जाना और खाना पीना भी शामिल था।
ठग की ओर से क्यूआर कोड दिया गया और एक नहीं पचास से अधिक महिलाओं को ठगी का शिकार बनाया गया। सच्चाई का पता तब चला जब ग्रुप में 25 महिलाएं दिल्ली के एक मेट्रो स्टेशन के नीचे बस पकड़ने पहुंची। थोड़ी देर बाद ही सबको कहानी समझ में आ गई थी और उन्हें पता लग गया था कि उनके साथ बहुत बड़ी ठगी हो चुकी है। हर दिन एक नया तरीका, अकाउंट हो जाता है खाली। देवी देवताओं के नाम के साथ ही साइबर फ्रॉड करने वाले रोज चूना लगाने का एक नया तरीका खोजते हैं। युवाओं के बीच आईफोन का काफी क्रेज है, लेकिन कीमत अधिक होने से कई खरीद नहीं पाते। साइबर अपराधी ऐसे युवाओं को धोखा देने के लिए वर्चुअल नंबरों का उपयोग कर रहे हैं। दूसरे देशों का कोड लगा होता है। ये धोखेबाज दुबई से सस्ता आईफोन दिलाने की बात करते हैं। दुबई से सस्ते मोबाइल के चक्कर में कई लोग फंस भी जाते हैं। बैंकिंग डिटेल शेयर करने के बाद कई लोगों के खाते खाली हो जाते हैं। गुजरात में एक व्यक्ति को सत्तर हजार के चक्कर में सात लाख रुपए का चूना लगा। शुरुआत में टोकन मनी और फिर यूपीआई के जरिए पूरा खेल इनका शुरू हुआ। सच्चाई का पता अकाउंट खाली होने के बाद चला। तरीके अलग-अलग हैं और रोज नए-नए। ऐसे में किसी भी ऑफर में ना आए, नहीं तो लॉटरी के नाम पर चूना लगना तो तय है। ऐसे में आए दिन भगवान के नाम पर ठगी करने वालों की कमी नहीं है। सोशल मीडिया पर ऐसे कई गैंग सक्रिय हैं। कभी दर्शन तो कभी किसी धाम के नाम पर lucky draw. आपके साथ ठगी हो चुकी है, इसका पता तब चलेगा जब आपके अकाउंट से पैसा कट जाता है। कई बार तो ऐसा भी देखने में मिला है कि पूरा का पूरा अकाउंट ही खाली हो गया। आए दिन नए-नए तरीके से लोगों को चूना लग जाता है, जिसमें कब कोई फंस जाए कुछ पता नहीं चलता। जहां लोग ज्यादा सतर्क होते हैं, उससे ज्यादा लुटेरे आधुनिक तकनीक अपना रहे हैं, जिससे कि लोगों को अपने जाल में फंसाया जा सके। ऐसे में भक्ति के लिए कुछ भी करने से पहले सावधान रहने की जरूरत है, जिससे कि किसी भी जाल में फंसने से खुद को बचाया जाए और अपने करीबियों को भी बचाया जाए। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।